आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि Amazon पर online payment कैसे करते हैं तो इस वीडियो को देखते रहे हैं तो नमस्कार दोस्तों कोई कि इंडिया चैनल में आपका स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं तो Amazon पर online payment करने के लिए सबसे पहले आपको अपने mobile में Amazon आप को open करना है Amazon आप open करने के बाद आप जो भी समान खरना चाते हैं लेना चाते हैं उसके लिए उपर में एक search box दिया गए आपको search box पर click करना है क्लिक करने के बाद आप जो भी चीज लेना चाहते हैं उस चीज को आपको टाइप कर लेना है तो चली हाँ पर हम बैग लेना चाहते हैं तेहाँ पर हम बैग टाइप करते हैं आप जिसी जो भी चीज टाइप किजेगा उससे रिलेटर आपको बहुत सारे समान देखने को मिल तो इस में से आप जो भी पाम जो भी पशन है उस मैं को लेना करते हैं कि करने के बाद आपको इंभर की ओर स्क्रॉल करने के बाद यहां पर आपको online payment करने के लिए यहां पर आपको कई सारे option मिल जाते हैं, तो यहां पर आप जिस भी चीज़ से online payment करना चाहते हैं, जैसे कि सबसे first में दिया गया है, Amazon UPI, Google Pay UPI, Bheem UPI, आप किसी भी UPI से payment करना चाहते हैं, तो आपको इस पर टिक करना है, इस पर टिक करने के बाद यहां साबढ़ को जो भी आपका UPI है, अगर आपका अपना UPI है, तो आपको set up Amazon पर UPI कर देना है, अगर आप यहां दैर को UX इस पर करना है, तो चल यहां साबढ़ मेंट ओज्द्सन करने के लिए कि लिए उसके बाद वाहिस आपको bank किस bank का है, तो यहां पर आपका जो भी UPI open हो जाएगा उसके बाद वहां साब को payment करने के लिए कहेगा तो यहां साब payment कर सकते हैं उसके बाद आपको नीचे में एक option मिलता है add debit card ATM card या credit card अगर आप ATM card या credit card से payment करना चाहते हैं आपको इस पर किली करना है इस पर किली करने के बाद ऊपर में आपको जो भी एक पारी मन्त है उसको डाल देना है तो चलिए यहां पर मेरा चोई मन्त है तो यहां पर डाल देते हैं उसके बाद यहां पर आपको एड़ और कार्ड कार्ड करना है किली करने के बाद आपके मोवाइल पर एक वेरिपीकेशन कोड़ जाए गा उसके बाद यहां पर आपका जो आमेजन से जो आप डेविट कार्ड या credit कार्ड जो भी अगर चाहिएं से क्लिक करना हाए को इन्दिक करने के बाद करने के बाद आपको अपना यूजर आईड और आपका पस्वूर्ट प्याद केबाद लोग यहां के बाद यूजै कर ले नहाए उसके बाद वहांस आपको पेमेंट कर देना है, आप जैसे पेमेंट किजिएगा तो यहां सबका ओनलाइन पेमेंट हो जाएगा, उसके बाद यहां पर आपको एक option मिलता है, EMI, अगर आप EMI पर लेना चाहते हैं, तो यहां पर आप EMI, EMI पर ले सकते हैं, अगर आप case and delivery प कोई भी समान खरी दे सकते हैं, और आप ओनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आ, तो इस वीडियो को लाइक करें, और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब करें, धन्यवाद,